जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA six semester geography paper first का मॉडल पेपर देखेंगे, geography of India. यह आपको मॉडल पेपर देखने से लाभ होगा कि आपकी यूनिवर्सिटी में, आपके कॉलेज में जिसमें भी ऑब्जेक्टिव Question Paper हो रहा है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आपको यह देखने को मिलेगा कि कौन से टॉपिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, कौन से टॉपिक्स से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं और आपको सीधे-सीधे इन मॉडल पेपर से आपको क्वेश्चन आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं geography of India, यह जो syllabus है इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ TELEGRAM चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। TELEGRAM चैनल पर आपको सभी प्रकार के नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। यह जो geography of India है उसको आपको पूरा हर एक चैप्टर कराया गया है और हर एक चैप्टर का TELEGRAM पर आपको नोट्स प्रोवाइड कराया गया है, वहाँ से आप रिवीजन भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत के कितने प्रतिशत भूमि खेती योग्य है? भारत में कुल मिलाकर कितने प्रतिशत जो है खेती योग्य भूमि है? What percentage of land is cultivable in India? 51%, इक्यावन प्रतिशत जो भूमि है वह खेती योग्य मानी जाती है। आपको हिंदी भाषा में यहाँ पर सॉल्व कराया जाएगा, इंग्लिश में भी सॉल्व कराएँगे तो वीडियो लेक्चर लंबी हो जाएगी। जिसको भी इंग्लिश में जानना हो हिंदी में आप देखते रहिए, आपको बगल में आंसर दिया जा रहा है, आप उससे समझ सकते हैं। सेकंड आपका क्वेश्चन है, भारत में नवीन औद्योगिक नीति लागू की गई, कब लागू की? नवीन औद्योगिक नीति जो है वह कब लागू की गई? सन उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू की गई। तीसरा प्रश्न हम देखेंगे, भारत में सामाजिक वानिकी कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। जो भारत में सामाजिक वानिकी कार्यक्रम है वह कब प्रारंभ किया गया? तो वह पंचम पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया। हम अगला प्रश्न देखेंगे, हमारा चौथा प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी प्रश्न आपके लिए बन जाते हैं। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी कौन सी है? आपके ऑप्शंस हैं सतपुड़ा, नीलगिरी, विंध्याचल और अरावली। इसमें सबसे जो पुरानी पर्वत श्रेणी है वह आपकी अरावली है। पांचवा हम देखेंगे, पांचवा प्रश्न हमारा है, हिमालय पर्वत श्रृंखला किससे संबंधित है? हिमालय पर्वत श्रृंखला जो है वह वलित पर्वत से संबंधित है। छठा प्रश्न हम देखेंगे, छठा प्रश्न हमारा है, मैकमोहन सीमा रेखा किसके बीच है? मैकमोहन जो सीमा रेखा है वह किसके किसके बीच में है? तो वह भारत और चीन के बीच में भा-, मैकमोहन रेखा है। ये सभी प्रश्न जो हैं आपको हमने अच्छे से बताए हुए हैं, हमने हर एक चैप्टर एक्सप्लेन किया है। अगर आप उसको देख लेते हैं प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी B S six semester geography paper first classes के नाम से, तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा, क्योंकि जब चैप्टर आपको क्लियर रहेगा उसमें से कहीं भी पूछा जाए तो आप बता सकते हैं। सातवां प्रश्न देखेंगे, क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल के आधार पर अगर हम देखें तो सबसे छोटा राज्य जो है वह गोवा है। अगला प्रश्न हम देखेंगे, आठवां प्रश्न, काल बैसाखी निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? काल बैसाखी जो है वह पश्चिमी बंगाल से संबंधित है। नौवां प्रश्न देखेंगे, नौवां प्रश्न है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार राज्यों का सही अवरोही क्रम बताइए। तो इसमें हो जाएगा उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और पश्चिम बंगाल आंसर हो जाएगा। दसवां प्रश्न देखेंगे, 2011 की भारत की जनगणना के अनुसार निम्न राज्यों में से किसमें सबसे कम लिंगानुपात है? सबसे कम लिंगानुपात आपको देखने को कहाँ मिल गया? 2011 के भारत की जनगणना के अनुसार पंजाब में। ग्यारहवां प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किसको भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है? तो एम एस स्वामीनाथन जी को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। बारहवां प्रश्न देखेंगे, इंदिरा गांधी नहर परियोजना किस राज्य में स्थित है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो है वह राजस्थान में उपस्थित है। आगे हम देखेंगे राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न हम देखेंगे, हमारा अगला प्रश्न कौन सा है? तेरहवां प्रश्न है, जनसंख्या विभाग भारत सरकार ने भारत में जनसंख्या के आधार पर नगरीय अधिवासों को कितने वर्गों में बांटा है? कुल मिलाकर इन्होंने छह वर्गों में बांटा हुआ है। अगला देखेंगे चौदहवां प्रश्न है, भारत में नगरीकरण से उत्पन्न समस्या कौन सी है? नगरीकरण की जो एक प्रकार से नगरीकरण जो किया जा रहा है उससे कौन सी समस्या जो है उत्पन्न हो रही है? तो मलिन बस्तियां भी बन रही हैं, पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है और बेरोजगारी भी बढ़ रही है। नगरीकरण से यह सभी जो है समस्याएं बढ़ रही हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बंदरगाह पूर्वी तट पर स्थित है? कौन सा बंदरगाह है जो पूर्वी तट पर है? वह है कोच्चि। अगला प्रश्न हम देखेंगे, सोलहवां प्रश्न हमारा कौन सा है? भारत में प्रयुक्त कुल जल का सर्वाधिक भाग निम्नलिखित सेक्टरों में से किस सेक्टर में प्रयुक्त किया जाता है? तो सबसे ज़्यादा सिंचाई में प्रयुक्त किया जाता है। अगला प्रश्न है सत्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारतीय प्रायद्वीप को मालवा तथा दक्कन पठार में विभक्त करती है? मालवा तथा दक्कन पठार में विभक्त करने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा नदी है। अगला प्रश्न हम देखेंगे, अठारह नंबर हमारा प्रश्न है। अठारहवें प्रश्न का आंसर, निम्न में से कौन सा नदी अपवाह तंत्र प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है? तो वह गोदावरी है, सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है प्रायद्वीपीय भारत का। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत में तीव्र जनसंख्या वृद्धि का प्रमुख कारण है। जो भारत में तीव्र जनसंख्या, भारत में जो जनसंख्या है वह सबसे तेज बढ़ रही है, उसका प्रमुख कारण है उच्च जन्म दर तथा घटती मृत्यु दर। बीसवां प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी प्रवास धारा भारत की अधिकतम प्रवास का अनुभव करती है? सबसे ज़्यादा अनुभव ग्रामीण से नगरीय जो है वह प्रवास किया जाता है। अगला प्रश्न है इक्कीसवां प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार भारत के कौन से राज्य में जनसंख्या का निम्नतम घनत्व दर्ज किया है? कौन से राज्य में जनसंख्या का निम्नतम घनत्व दर्ज किया है? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, यहाँ पर नहीं दिया गया है, मतलब जो बच्चे ने भेजा है तो वहाँ पर अरुणाचल प्रदेश आपका सही आंसर हो जाएगा। आप लोग जो पेपर भेजते हैं उसको साफ-साफ भेजा करिए अच्छे से, जिसको सॉल्व आपको कराया जा सके। अगला प्रश्न है बाईसवां प्रश्न, गंगा के मैदानों में नए निक्षेपों के जमाव को कह सकते हैं। हम क्या कहते हैं? गंगा के मैदानों में जो नए निक्षेप का जमाव होता है उसे क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं खादर। अगला प्रश्न देखेंगे हम तेईसवां प्रश्न, आई C R, I C A R के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो आई सी ए आर के अनुसार आठ प्रकार की मिट्टी भारत में पाई जाती है। चौबीसवां प्रश्न है, <clears throat> जनसंख्या आकार की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ी स्लम बस्ती कौन सी है? जनसंख्या के आकार की दृष्टि से हम देखें तो सबसे बड़ी स्लम बस्ती मुंबई में धारावी है। अगला प्रश्न पच्चीसवां, कौन सा वर्ष जननांकीय विभाजन के लिए जाना जाता है? जननांकीय विभाजन के लिए 1921 जो वर्ष है उसे माना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन प्रदेश है? सबसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन प्रदेश कौन सा है अगर हम पूछें तो वह है दिल्ली। सत्ताईसवां प्रश्न हम देखेंगे, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण भौतिक कारक कौन सा है? तो वह है जलवायु। अगला प्रश्न हम देखेंगे 28 नंबर, जननांकीय संक्रमण क्या है? जननांकीय संक्रमण हम किसे कहेंगे? तो जननांकीय संक्रमण वह है जो समय के अनुसार जन्म दर एवं मृत्यु दर में बदलाव ला देता है। उनतीसवां प्रश्न देखेंगे, भारतीय जनसंख्या में तीव्र वृद्धि का काल निम्न में से कौन था? मतलब कौन से काल में जो ये ऑप्शंस दिए गए हैं उनमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि हुई है। उनतीसवां प्रश्न, उन्नीस सौ इक्यावन से इक्यासी के मध्य बहुत तेज से ही जनसंख्या बढ़ी है। भारत में हरित क्रांति संबंधित है। भारत में जो हरित क्रांति है वह किससे संबंधित है? खाद्यान्नों की उच्च उत्पादक किस्मों से संबंधित है। अगला प्रश्न इकतीसवां हम देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत नेपाल के मध्य की सीमा बनाती है? तो वह कौन सी नदी है? काली नदी। अगला प्रश्न बत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्न राज्यों में से सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किसका है? निम्न राज्यों में से सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व बिहार का है। अगला प्रश्न हम देखेंगे तैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से भारत के किस नगर में विशेष आर्थिक क्षेत्र नहीं है? विशेष आर्थिक क्षेत्र जो है वह गाजियाबाद में नहीं है। चौंतीसवां प्रश्न है, भारत की भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। पैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भेटिया भोटिया जनजाति संबंधित है? मतलब किस राज्य में यह भोटिया जनजाति पाई जाती है? तो वह उत्तराखंड में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत के किस प्रदेश में जनजाति का मूल निवास है? जनजाति का मूल निवास किस प्रदेश में है? तो वह नीलगिरी पहाड़ियों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न हम देखेंगे सैंतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किस औद्योगिक, यहाँ पर क्या लिखा गया है, औद्योगिक प्रदेश भारत का रूर कहा जाता है? भारत का रूर प्रदेश किसे कहा जाता है? तो वह छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। अड़तीस नंबर प्रश्न हम देखेंगे तो भारत का पूर्वी विस्तार कितने देशांतर तक है? तो सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट उसका विस्तार है। To what longitude is India's western eastern extension? 97 degree 25 minute. Next question हम देखेंगे उनतालीस नंबर कि त्रिपुरा और बांग्लादेश के मध्य स्थित सीमा रेखा किस नाम से जानी जाती है? त्रिपुरा और मध्य के बीच है जो वह शून्य रेखा के नाम से जानी जाती है। बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न था वो शून्य रेखा वाला। भारत का सबसे लंबा राज्य राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो वह है एन एच चौवालीस, नेशनल हाईवे चौवालीस जो है वह सबसे बड़ा है। इकतालीस नंबर प्रश्न है, भारत में तटीय रेखा वाले शीर्ष चार राज्यों का सही क्रम क्या है? शीर्ष चार राज्यों का सही क्रम अगर हम देखें तो वह है गुजरात, आंध्र प्रदेश, तटीय तमिलनाडु, महाराष्ट्र। आपको हमने बताया भी है गैट जो है वह तटीय राज्यों में एक प्रकार से सबसे ज़्यादा तटीय क्षेत्र गुजरात, फिर इसके बाद है हमारा आंध्र प्रदेश, फिर हमारा तमिलनाडु। आगे हम देखेंगे बयालीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन से राज्य, ये यहाँ पर देखिए जो भेजे हैं अच्छा नहीं आया है तो इसको हम इंग्लिश में देखेंगे, which of the following state is leading producer of natural rubber, मतलब नेचुरल रबर जो है उसका सबसे ज़्यादा कहाँ पर उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में होता है। तमिलनाडु में होता है कि त्रिपुरा में, कर्नाटक में, केरल में सबसे ज़्यादा रबर कहाँ पे होता है अगर बात आई तो वह होता है केरल में। अगला प्रश्न हम देखेंगे तिरालीस नंबर प्रश्न, मिनिकाय तथा लक्षद्वीप के मध्य कौन सा स्थित है चैनल? मतलब मिनिकाय और लक्षद्वीप जो है जो उसके बीच में कौन सा चैनल है? तो नौ डिग्री चैनल उसके बीच में उपस्थित है। चौवालीसवां प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन सा नगर कर्क रेखा के निकट स्थित है? कर्क रेखा के निकट जो है वह कौन सा नगर स्थित है अगर बात आई तो वह कोलकाता है। अगला प्रश्न हम देखेंगे पैंतालीस नंबर, अटल सुरंग या रोहतांग सुरंग निम्न में से राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है। अटल सुरंग की बात करें या फिर हमारा जो रोहतांग सुरंग है वह एन एच थ्री पर उपस्थित है। अगला प्रश्न हम देखेंगे छियालीस नंबर, भारत के किस भूभाग को भारत का जो है वह कौन सा स्थल कहा जाता है? हृदय स्थल माना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर का क्षेत्र। अगला हम देखेंगे प्रश्न सैंतालीस नंबर, माउंट एवरेस्ट निम्न में से कौन से हिमालय के भूभाग में स्थित है? माउंट एवरेस्ट जो है वह नेपाल हिमालय के भूभाग में स्थित है। अड़तालीस नंबर प्रश्न देखेंगे, कोपेन की योजना के अनुसार बी एच डब्ल्यू एच प्रकार की जलवायु मिलती है? तो वह कहाँ पर मिलती है? राजस्थान में मिलती है। अगला प्रश्न हम देखेंगे उनचास नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश या क्षेत्र अरब सागरी मानसून शाखा से प्रभावित नहीं होता है? तो वह मध्य प्रदेश है जो प्रभावित नहीं होता है। अगला प्रश्न है हमारा इक्यावन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी बागानी खेती के अंतर्गत आती है या नहीं आती है? Not been, यहाँ देखिए मिसप्रिंट है तो यहाँ पर not been, कौन सी जो बागानी खेती के अंतर्गत नहीं आती है? तो इसमें से जो ऑयल पाम है यह बागानी खेती के अंतर्गत नहीं आती है। बावनवां प्रश्न है, प्राचीन जलोढ़ मिट्टी से निर्मित मैदानी भाग क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है भाभर कहलाता है। अगला प्रश्न तिरपन नंबर, गोदावरी व महानदी के बीच का तटीय भाग क्या कहलाता है? गोदावरी व महानदी के बीच का जो तटीय क्षेत्र है वह उत्तरी सरकार तट कहा जाता है। चौवन नंबर प्रश्न है, रेशम की खेती कहलाती है। रेशम की खेती क्या कहलाती है? सेरीकल्चर कहलाती है। पचपन नंबर प्रश्न देखेंगे, भारत का अधिकांश कोयला कौन सी चट्टानों में पाया जाता है? तो वह गोंडवाना के चट्टानों में पाया जाता है। छप्पन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विद्वान भारतीय मानसून की उत्पत्ति के तापीय सिद्धांत से संबंधित है? तो वह है डडल स्टाम्प व बेकर जो है वह इससे संबंधित हैं। सत्तावन नंबर प्रश्न है, सलाल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? सलाल परियोजना जो है वह चिनाब नदी पर उपस्थित है। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, मानसून पूर्व चक्रवात को पूर्वी भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो उसे नॉर्वेस्टर नाम से जाना जाता है। उनसठ नंबर प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम किस पहाड़ी क्षेत्र में स्थित है? तो वह स्थित है खासी पहाड़ियों में। साठ नंबर प्रश्न है, जलोढ़ मिट्टी में किस तत्व की कमी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी में जो है वह नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। अगला प्रश्न हम देखेंगे इकसठ नंबर प्रश्न, जल उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति निम्न में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो वह उत्तरी पूर्वी भारत में भी पाई जाती है, पश्चिमी घाट में भी, अंडमान निकोबार, तीनों जगह अर्थात उपरोक्त सभी में पाई जाती है। बासठ नंबर प्रश्न है, भारत में वन नीति किस वर्ष लागू की गई? वन नीति जो है उन्नीस सौ बावन में लागू की गई। अगला प्रश्न है तिरसठ नंबर, भारत में शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र जो है वह शिमला में स्थित है। अगला प्रश्न, कोरोमंडल तट जो है वह किस राज्य में स्थित है? कोरोमंडल तट की बात करें तो वह स्थित है तमिलनाडु में। अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बांदीपुर जो राष्ट्रीय उद्यान है वह कर्नाटक में स्थित है। छाछठ नंबर प्रश्न हम देखेंगे, निम्न को सही सुमेलित कीजिए। राउरकेला की बात करें तो वह झरिया में है, भिलाई जो है वह कोरबा में है, दुर्गापुर जो है वह रानीगंज है और जमशेदपुर तलचर। इसको आप मिला लीजिए, एक सेकंड हो जाएगा, बी का first, second first fourth third जिसमें होगा वही राइट आंसर। आपको ये मिलान करा दिया गया है। अगला प्रश्न है, नेपानगर मध्य प्रदेश किसके उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? नेपानगर जो मध्य प्रदेश है वह किसके लिए उत्पादन के लिए? अखबारी कागज के लिए एक प्रकार से प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो इसमें आप देख लीजिए, इधर देख लीजिए, इधर साफ नहीं दिख रहा है तो इधर हम देख लेंगे। नेपानगर जो है वह एक प्रकार से न्यूज़ प्रिंट के लिए है और झरिया जो है वह कोल माइनिंग के लिए है। झरिया जो है वह कोल माइनिंग के लिए है। मथुरा जो है वह ऑयल्स रिफाइनरी के लिए है। कलपक्कम जो है वह एटॉमिक एनर्जी प्लांट के लिए है। अगला प्रश्न हम देखेंगे उनहत्तर नंबर प्रश्न, भारत का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया था? भारत का जो विशेष आर्थिक क्षेत्र है पहला, वह कहाँ पर स्थापित किया गया था? कांडला गुजरात में स्थापित किया गया था। सत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा द्रविड़ परिवार की नहीं है? द्रविड़ परिवार की कौन सी नहीं है? लद्दाखी। अगला प्रश्न है इकहत्तर नंबर, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का कितना प्रतिशत है? तो वह आठ दशमलव छः प्रतिशत आपको नहीं, ये है आठ दशमलव छः प्रतिशत। हाँ, कुल जनसंख्या की अनुसूचित जनजाति का कितना प्रतिशत है? तो आठ दशमलव छः प्रतिशत। अगला प्रश्न हम देखेंगे बहत्तर नंबर, ओंग व जारवा जनजाति किस केंद्र शासित प्रदेश में पाई जाती है? ओंग व जारवा जनजाति जो है वह पाई जाती है अंडमान निकोबार में। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, भारत में धार्मिक अल्पसंख्यक में सम्मिलित हैं। धार्मिक अल्पसंख्यक की बात करें तो उसमें संबंधित है बौद्ध, पारसी, जैन तीनों। अगला प्रश्न है चौहत्तर नंबर, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत में लिंगानुपात कितना है? भारत में लिंगानुपात जो है वह नौ सौ तिरालीस है। अगला और अंतिम प्रश्न हम देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी प्रश्न आपके लिए बन जाते हैं, तो वीडियो को अवश्य जो है शेयर करिएगा अपने दोस्तों के पास, लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आप किस यूनिवर्सिटी से हैं और आपका एग्जाम कब है। पचहत्तरवां प्रश्न है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जल घनत्व कितना है? तो वह है तीन सौ बयासी व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आप।